स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप सच्ची खबरें पाना चाहते हैं दोस्तों, आंगनबाड़ी की हो या अन्य कोई खबरें, तो दोस्तों यहां से चैनल को अपने सब्सक्राइब कर लें और अपनी नोटिफिकेशन बेल भी दोस्तों ऑन कर लें ताकि आपको हर अपडेट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका all India Anganwadi news channel में। दोस्तों बात करें आज की 11 जनवरी की ताजी खबरों की दोस्तों, तो यहाँ पे आप लोग देखने जा रहे हैं और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि बिहार राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन के राज्य कमेटी की बैठक में जिला महासचिव जो है शबनम झा, वहाँ पे दोस्तों ये कमेटी वगैरह गठित की गई, वहाँ पे बातें हुई, कुछ चर्चा हुई होंगी। लेकिन आपको मैं बता दूँ, अभी एक लेटर वगैरह आपने देखा होगा आदेश वाला, तो उसमें ना तो हस्ताक्षर है, मैं इसीलिए दिखाना चाहता था कि ताकि वहाँ की जो बहनें हैं वो बेवजह अपना धरना, अपनी इतनी मेहनत जो आप वो एक महीना पहले से बैठी हुई हैं, लगभग डेढ़ महीने होने को आ रहा है, तो उनकी मेहनत बेकार ना जाए, उनको पता चले कि हाँ आप लोगों को वहाँ से भगाने के लिए धरने से ये सब प्रयास हो रहे हैं। इसीलिए मैंने वो वीडियो दिखाया दोस्तों। हमेशा आप लोगों की भलाई के लिए कुछ ना कुछ दोस्तों मैं लाता रहता हूँ, तो चैनल से दोस्तों जुड़े रहिए आप लोग और अन्य जानकारी आपको मिलती रहेंगी। ये देखिए दोस्तों, श्रावस्ती से एक बड़ी खबर आ रही है दोस्तों, उत्तर प्रदेश से। पहले आपने बिहार से देखी, अब ये उत्तर प्रदेश से आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे बताया क्या जा रहा है कि जिला जो महोदय के अनुमोदन दिनांक जो सात तारीख है, तब दोस्तों ये सब हो गया है। वहाँ पे पंद्रह जनवरी तक दोस्तों 2019 तक सभी वो स्कूल वगैरह बंद रहेंगे, क्योंकि वहाँ पे बताया जा रहा है कि सर्दी को देखते हुए दोस्तों ये पंद्रह जनवरी तक फैसला लिया गया है। तो उक्त जो आपकी अवधि में यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये काफ़ी पुराना है, ये लग रहा है, और इस पुराना नहीं है, मेरा मतलब ये कहने का साफ नहीं झलक रहा है यहाँ पे, तो हम पढ़ने में भी दिक्कतें हो रही हैं। लेकिन आपको बता दूं, श्रावस्ती से ये खबर है वहाँ की छुट्टियों को लेकर के, सर्दियों को लेकर के। और ये दोस्तों एक बात आपसे कहना चाहूँगा कि मेहनत का फल और समस्या का हल देर से ही सही पर मिलता दोस्तों जरूर है। थक कर बैठा हूँ, हार हार कर नहीं दोस्तों, सिर्फ बाजी हाथ से निकली है, ज़िंदगी नहीं निकल गई है अभी, अभी पूरी ज़िंदगी पड़ी हुई है। अभी दो दिन जो आपने धरने देखे, वहाँ पर हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें लिखा था धोखा। क्यों? क्योंकि हर जगह आपको क्या मिला, ये ट्रेड यूनियनों के धरने थे, मैं आपको समझाना चाहता हूँ। वहाँ पे दिखा क्या, मजदूरों की समस्याएं जो हैं वो पहले रखी हुई हैं बारह मांगों में, अन्य मांगों में आप लोगों की मांगें रखी हुई हैं। मैं आपको ये समझाना चाहता था कि इसीलिए हमने वीडियो बनाया, ये गलत है। हर जगह आप ही लोग तो दिखे, कहीं भी मजदूर यूनियन या अन्य कोई दस जो ट्रेड यूनियन थे वो लोग नहीं दिखे, कोई वहाँ पे नहीं दिखा, हर जगह सिर्फ सिर्फ आप लोगों की भीड़ दिखी हमें। तो मेहनत आपकी थी और वहाँ पे अगर ये जाएंगे वार्ता के लिए, कभी कुछ होता है तो आपकी मांगे तो अन्य मांगों में रखी हुई है, तो ऐसे में कैसे आवाज़ उठ सकती है। और यही संगठन पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर से ऐसे ही अगर इतना ही भलाई के लिए काम किया होता तो आज आप लोगों का मानदेय बढ़ गया होता, जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ। ये देखिए यहाँ पे न्यूज़पेपर वगैरह में आपको एक जगह नहीं, हर न्यूज़पेपर में आपको खबरें मिली होंगी कल परसों, और लेकिन हमने आपको सीधा सीधा धरने की स्थिति वगैरह सब दिखाई। तो ये मुजफ्फरनगर से दोस्तों है, महिला आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ के नियमित नियमित करने तथा मानदेय बढ़, जो बढ़ोतरी है उसकी मांगों को लेकर दूसरे दिन भी कलेक्टर में धरना देकर प्रदर्शन करती रही हैं।
मांग जो पूरी नहीं होने पर आगामी चुनाव का भी बहिष्कार करने की चेतावनी दी गई है। देखिए, ये हम नहीं कहते कि चुनाव बहिष्कार हो या ना हो, लेकिन जिसके साथ अत्याचार होगा वो तो जिसको जो समझ में आएगा वो करेगा। वोट के लिए आप सब स्वतंत्र हैं, तो मैं थोड़ी ना कहता हूं आप राहुल को जिताएं या आप भाजपा को वोट दें। आपका अधिकार है, आपको जिसको मन हो उसको दो, जो आपके साथ अच्छा किया है उसका वोट दो, जो नहीं किया उसको बिल्कुल मत दो। तो बुधवार को कलेक्टर में दोस्तों धरने के दूसरे दिन जिला अध्यक्ष जो कृष्णा प्रजापति हैं, उन्होंने कहा कि 2014 में भाजपा ने आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को सम्मानजनक मानदेय देने का वादा किया था, लेकिन सरकार बनने के बाद उनके हितों का ध्यान नहीं रखा गया है। वक्ताओं ने कहा है कि आंगनबाड़ी प्रशासन के लिए महत्वपूर्ण कड़ी है, वह जमीनी स्तर पर योजनाओं का संचालन करने के साथ ही राष्ट्रीय महत्व के कार्यक्रमों में बढ़ चढ़ कर योगदान करती है। ये तो बात बिल्कुल सही है, इसके बावजूद उनकी मांगों पर ध्यान नहीं दिया जाता है। धरने में मानदेय अठारह हजार रुपये करने तथा प्रतिवर्ष दस फीसदी की बढ़ोतरी की मांग की गई है। इस दौरान राज्यपाल को संबोधित ज्ञापन डीएम को दिया गया है। डीएम साहब को ऐसे हर जगह ज्ञापन दिए जाता है, लेकिन आपको मैं बता दूं, क्या वो उन पर कभी सुनवाई होती है? क्या वो सरकार तक जाते हैं? अगर जाते हैं फिर भी अगर सरकार फैसला नहीं लेती है तो फिर कितना अत्याचार है हम लोगों के साथ में, आप लोग देख समझ सकते हैं। ये देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ, ये बाबूलाल मौर्य जी हैं माननीय, उनकी तरफ से ये पत्र है। जिला अध्यक्ष हैं वहाँ वाराणसी के प्रदेश सचिव उत्तर प्रदेश, तो उन्होंने ये उनकी तरफ से एक तरह से पत्र है, तो आप लोगों तक मैं पहुँचाना चाहता हूँ। इसमें क्या लिखा है आप लोग समझिए। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, महोदय, प्रदेश सरकार के वादा खिलाफी से आक्रोशित उत्तर प्रदेश राज्य आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ जो है शाखा वाराणसी द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों एवं सहायिकाओं के ग्यारह सूत्री मांगों समस्याओं के निराकरण हेतु दिनांक नौ एक दो हज़ार उन्नीस को प्रधानमंत्री जी के संसदीय जनसंपर्क कार्यालय जो है रविंद्रपुरी पर ज्ञापन सौंपा है। आप लोग समझ पा रहे हैं, आंगनबाड़ी कर्मचारियों के धरने एवं जुलूस का नेतृत्व कर रहे संघ के जिला अध्यक्ष श्री बाबूलाल मौर्य ने बताया है कि भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव 2017 में अपनी चुनावी घोषणा पत्र यानी कि लोक कल्याण संकल्प पत्र में जो है सरकार में आने के 120 दिनों के अंदर आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं एवं सहायिकाओं के मानदेय में वृद्धि करने का, सेवा शर्तों में सुधार करने का वादा किया था, लेकिन योगी सरकार अब वादा खिलाफी कर रही है। लंबे समय के संघर्ष किए जाने के बावजूद भी अभी तक मानदेय में वृद्धि, एक अन्य शासकीय कर्मचारी को दी जाने वाली शासकीय सुविधाओं का लाभ नहीं मिल, मिला है और ना ही आंगनबाड़ी कर्मचारियों के कार्यों एवं दायित्वों से संबंधित जो है कोई सेवा नियमावली प्रख्यात नहीं किया गया है दोस्तों, जिसके कारण इनके विभागीय कार्यों में अतिरिक्त अन्य कई विभागों का कार्य राजनीतिक एवं प्रशासनिक दबाव डालकर दोस्तों कराया जाता है। ये बात बहुत ही सही है, क्योंकि ये गरीबी जो है रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली महिलाएं, विधवा हैं, तलाकशुदा हैं, बहुत सी ऐसी हैं चीज़ें, विकलांग भी हैं, बहुत से लोग समाज से दोस्तों निचले तबके में आती हैं, इसीलिए इनके साथ नाइंसाफ़ी होती आ रही है। इसके संबंध में कई बार शासन एवं प्रशासन को अवगत कराया जा चुका है, फिर भी निम्न मांगों जो समस्याएं हैं जो कि त्यों पड़ी हुई हैं, इसलिए आज प्रधानमंत्री कार्यालय निम्न मांगों का ज्ञापन देने के लिए सड़क पर उतरना पड़ा है। तो ये है धरने एवं जुलूस के उपस्थित आंगनबाड़ी कर्मचारियों ने कहा कि मोदी से बगैर बैर नहीं है, योगी तेरी खैर नहीं है, हमारी मांगे पूरी हों चाहे जो मजबूरी हो। ऐसे वहां पे आवाज लगाए गए नारे दोस्तों बुलंद किए गए। लोकतंत्र में योगी तेरी तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, जैसे नारों का आवाज दोस्तों बुलंद किया गया। अधिक जो है अधिकार मिलने तक जो है सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष करने की भी बात कही गई है। ये तो चीजें रही आप लोगों की, लेकिन यहाँ पे जो मानदेय को लेकर के एक तरह से घोषणा पत्र में सब कुछ सही है। ये घोषणा पत्र, ये जो पत्र आया ये मुझे बहुत सही लगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे हर एक चीज़ सही लिखी हुई है, बाकायद बाकायदा, फिर चाहे वह मांगे को लेकर के क्यों ना हो। मैं ये नहीं कहना चाहता कि आज जो आठ और नौ जनवरी को जो बहनों ने किया वो गलत था, उनकी मेहनत थी, उन्होंने किया, उन्होंने कुछ तो किया, लेकिन ये उनके साथ जिन्होंने किया ट्रेड यूनियन, भाई आप इनके जो मैं हमेशा से कहता रहा हूँ, इन पर क्यों इतना अत्याचार करते हैं, इनका नाम लेकर के आप आगे बढ़ते हैं, मजदूरों को शामिल किया, इतने लोगों को शामिल किया, लेकिन वहाँ पे भीड़ तो कहीं किसी की नहीं दिखी। हमें हर जगह हर जगह हर पन्ने पे सिर्फ सिर्फ आंगनबाड़ी देखी हर जगह। तो ऐसे में इनकी मांगे तो आपने वो बारह मांगों में क्यों शामिल नहीं की? मुद्दा ये है, वहाँ पे क्या इनके लिए एक शामिल कर लेते तो क्या कुछ हो जाता, लेकिन इनको अन्य मांगों में क्यों डाल दिया? ये और ये सिर्फ मेरा कहना नहीं है, ये हमारे जो उत्तर प्रदेश के सभी संगठन हैं वो कह रहे हैं, जो कह रहे हैं कि हमारी बहनों के साथ में जो बहनें वहाँ पे गई उनके साथ धोखा किया गया है, उनको छलावा किया गया है। हम हमेशा सच्चाई के साथ आगे बढ़ते हैं। मैंने बताया, एक भाई का मुझे कमेंट भी आया, काफ़ी गलत गलत उन्होंने लिखा, लेकिन मुझे इससे कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि सच अगर हम बोल रहे हैं तो कोई ना कोई, कोई दोस्तों किसी ना किसी को तो बुरा लगेगा, बुरा लगेगा वो मुझे गालियाँ भी देगा। तो हम आप लोगों के खातिर ये भी सुनने के लिए तैयार हैं, क्योंकि एक दो के कहने से कुछ नहीं होता है। हम सच्चाई के साथ आगे बढ़े हैं और बढ़ते भी रहेंगे। यहाँ पे और भी दोस्तों चीज़ें लिखी हैं कि आंगनबाड़ी कर्मचारियों के लिए भारतीय जनता पार्टी उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव दो हज़ार सत्ताईस, ये सभी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं। ये पत्र आपको दोस्तों आपके जो फेसबुक पेज है वहाँ पे दोस्तों मिल जाएगा। आप लोग जुड़ना चाहें तो कमेंट में लिंक दे दी जाएगी, और कमेंट में नहीं सॉरी दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे लिंक पड़ी होगी, फेसबुक पेज से जुड़ सकते हैं। आगे दोस्तों चलते अगला जो एक पत्र है, ये पत्र है आपका वही गिरीश पांडे जी के संगठन से एक तरह के यूँ कहें या एटक की तरफ से दोस्तों है सॉरी। और आपको मैं बताना चाहता हूँ उत्तर प्रदेश आंगनबाड़ी श्रमिक संघ बदायूं, श्रमिकों की तरफ से ट्रेड यूनियन वाला वही पत्र है, आपको मैं दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे लिखा क्या है, नौ तारीख का बदायूं में बताया जा रहा है नौ जनवरी केंद्रीय श्रम संगठनों के आह्वान पर आल इंडिया आंगन जो उत्तर प्रदेश है आंगनबाड़ी व रसोइयों व आशा बहुओं का दूसरे दिन भी देशव्यापी हड़ताल आंदोलन जारी रहा है। मालवीय आवास गृह में केंद्र व प्रदेश सरकार के विरोध में जोर द्वारा दोस्तों नारे लगाए गए जोर शोर के द्वारा। लेकिन आपको बता दूं सब कुछ हुआ, हम किया किसने, हम आंगनबाड़ी बहनें सहायिका बहनें जितने लोग वहाँ पे पहुँच पाए, हर जगह इतनी फोटो आई, इतनी जगह से धरने हुए, सब कुछ हुआ हड़ताल में। भागीदारी जो की है वो सिर्फ और सिर्फ इन लोगों ने की है, लेकिन इन लोगों की मांगे वो बारह मांगों में क्यों शामिल नहीं है, ये सभी को बुरा लग रहा है। ये सिर्फ हमें नहीं लग रहा है, क्योंकि हमें बुरा कब लगता है, जब यहाँ पे लाखों लोग जो जुड़े हुए हैं, लाखों लोग जुड़े हुए, आप लोग ध्यान रखना अपनी ताकत को, तो वहाँ पे आप लोगों को जब बुरा लगता है, सभी लोग कमेंट करते हैं, तब हमें भी बुरा लगता है कि हाँ छलावा हुआ है। तो यही चीज़ें हैं, अगर ये सब ना हुआ होता, इतनी मेहनत की इन लोगों ने, तो कुछ ना कुछ हुआ होता। और आपको एक बड़ी खुशखबरी की बात ये बता दूं दोस्तों कि जल्द ही जल्द ही जो है हम लोग क्या, हम मैं नहीं, हमारे जो संगठन है आप लोगों की भलाई के लिए वो क्या करने वाले हैं, वो अभी जल्द से जल्द सरकार को एक बड़ा सा आंदोलन वो अपना करने जा रहे हैं सिर्फ आंगनबाड़ियों को लेकर, क्योंकि लोगों का कहना है ये संगठन जो जिन्होंने जो कुछ किया है ये आंगनबाड़ियों के साथ धोखाधड़ी थी। तो फिलहाल के लिए मैंने जो कुछ कहा, सच्चाई बताई, उसके लिए मुझे बहुत बहुत गंदे कमेंट भी लोगों के आए, लेकिन समझने की बात है, मैं किसी संगठन का बुरा नहीं चाहता हूँ, फिर चाहे ट्रेड यूनियन हो या हमारे अन्य जो संगठन है वो हो। हम यही चाहते हैं कि आप लोग कुछ भी करें तो उसको सच्चाई के साथ आगे बढ़ाएं।
अब आपने खुद ही ऐसे काम किए हैं, अब बारह मांगों में क्यों शामिल नहीं किया, ये भी हमारी गलती है। ये अगर आपने शामिल कर लिया होता तो इतनी तो हम तो मेहनत करते हैं। आप लोगों ने धरना किया, हर एक वीडियो दिखाया, आवाज़ उठाई, क्यों? क्योंकि हम आपके साथ नहीं है, हम उन लोगों के साथ में हैं जो धरने पे बैठ करके काम करते हैं, आंगनबाड़ी बहनें उन लोगों के साथ में हैं, ना कि हम किसी संगठन के साथ में हैं। ध्यान रखना मेरी बातों का। और यहाँ पे और भी चीज़ें लिखी हुई हैं, ये चीज़ें बहुत अच्छी लिखी हैं ट्रेड यूनियन की तरफ से। सरकारें बेफजूल खर्चा करती हैं, इनके जो मानदेय को दो माह तक नहीं मिलता है, ये बात बहुत सही है। जो सही चीज़ें उनको मैं हमेशा सही कहूँगा, लेकिन जो गलत करते हो उसको भी हम गलत कहेंगे। भुखमरी और जो बताया जा, जा रहा है कि आर्थिक संकट के भरपूर दोस्तों ये सभी लोग वहाँ से गुजर रही हैं। सरकारों को शर्म आनी चाहिए। माननीय लोगों का प्रतिमाह वेतन भत्ता मिलता है और इनमें कोई कटौती नहीं होती है, लेकिन इन लोगों के साथ कितना सब कुछ होता है, ये बातें सही हैं। बहुत अच्छा लिखा है यहाँ पे, ये जो पत्र है इसको भी हम डालेंगे अपने फेसबुक पेज पे, और आप लोगों को चाहिए तो दोस्तों वहाँ पे जुड़ जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी। तो इसीलिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जो सच्चाई के साथ आप आगे आगे बढ़ेंगे आपका भी स्वागत रहेगा, फिर चाहे गिरीश पांडे जी हों या कोई भी हो, हमें किसी के साथ बैर नहीं है। हम यही चाहते हैं कि आप लोग जो भी करें ईमानदारी के साथ में करें, जिससे कि हो सके। अभी तक क्या हुआ, वो कुछ लोग कहते हैं 1975 से आप लोग इतने दिन से संगठन से जुड़े हैं, संग धरना कर रहे हो आप, तो आपने अभी तक क्या इनको दे दिया, जो कि उनका कहना बिल्कुल जायज़ है, सही है, क्या दे दिया भाई, ये सवाल है। लेकिन मैं फिर वही कहना चाहूँगा, जो बीती बातें उन पर पर्दा डालो, उनको छोड़ो। अगर उन पर ही लड़ते रहोगे तो आगे की चीज़ें नहीं समझ पाओगे, उन चीज़ों को छोड़ दो। अब आगे की जो रणनीति है उन पर बहस करो ना, उन पर बातें करो कि आगे के मुद्दे पे हमें क्या करना है, हमें चाहिए क्या, एक मिलकर के एक बड़ा संघर्ष। इतने लोग इतने सब कुछ किया, कितनी भीड़ हुई, यहीं पे अगर ये जो संगठन सिर्फ आंगनबाड़ियों के थे ये भी अगर शामिल हो गए होते, आपने अगर पहल की होती, अगर शामिल हो गए होते तो बहुत अच्छी बात थी। आप लोग समझ रहे हैं चीज़ों को, या वो नहीं शामिल होना चाहे तो क्यों नहीं, क्योंकि आप उन पर उंगली उठाते, वो आप पर उंगली उठाते, जो कि गलत है। और अगर एक मिलकर के किया होता सब तो जल्द से जल्द मांगे भी मानी गई होती, सरकार को भी पता चला होता। दोस्तों और एक बात कहना चाहूँगा, ज़िंदगी जब कठिन समय में नाच नचाती है तो ढोलक बजाने वाले दोस्तों अपने जान पहचान वाले ही होते हैं, ये भी याद बात मेरी याद रखना। और दोस्तों ऐसे ही चीज़ें आती रहती है मेरे पास। और दोस्तों ये जो वीडियो आप लोगों को मैंने दिया, इसमें दोस्तों ये जानकारियाँ कैसी लगी मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। हो सकता है बहुत से लोग जो ट्रेड यूनियन के हों देख रहे हो वीडियो, उनको बुरा लग रहा है, लेकिन मैं फिर कहना चाहूँगा बुरा नहीं लगना चाहिए आपको, क्योंकि आप अगर ईमानदारी और जिम्मेदारी के साथ आगे बढ़ रहे हैं तो जैसे आप बढ़ रहे हैं वैसे हम बढ़ रहे हैं, लेकिन आप संगठन से लेकर के हैं, हम लोगों को जगाने को लेकर के हैं। इसीलिए मैं कहना चाहूँगा ईमानदारी से पूर्णतया काम करिए, वो आप, आप उनके साथ हैं, हम आपके साथ हैं, ये मेरा वादा है। धन्यवाद दोस्तों।